Hello everyone, my name is Meet. आप देख रहे हैं technical government job all over India YouTube channel. आज का जो अपडेट आया है टीचिंग डिपार्टमेंट की तरफ से आया है। टीचिंग डिपार्टमेंट की तरफ से दो लेटेस्ट नोटिफिकेशन रिलीज़ किए जा चुके हैं। 17,900 प्लस वैकेंसीज है जिनको आउट कर दिया गया है। इनमें से एक जो नोटिफिकेशन है उसके लिए ओनली स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एक नोटिफिकेशन के लिए ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया की मेल एंड फीमेल को इनवाइट किया गया है और सैलरी भी इसमें आपकी बहुत ही बढ़िया रहने वाली है। एक नोटिफिकेशन के लिए आपकी 31,000 के अराउंड रहेगी एंड जो सेकंड नोटिफिकेशन है उसके लिए आपकी 34,800 प्लस आपका ग्रेड पे रहेगा, जो आपकी 40 के करीब सैलरी जाने वाली है। सो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी आपको अप्लाई किस तरह से करना है, कौन-कौन कब से कब तक अप्लाई कर पाएगा और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है। तो सबसे पहले अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं, इसी तरह से आप चाहते हैं हर एक नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए ऑफिशियल नोटिफिकेशन पीडीएफ के साथ, तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि हर एक नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। Because मैं हर एक क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली वैकेंसीज लेकर आती हूँ, चाहे वो स्टेट की हो चाहे सेंटर की हो। चलिए अब हम बात करते हैं रिक्रूटमेंट की। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए because बहुत मेहनत लगती है आपके लिए हर एक अपडेट लेकर आने में। इससे मेरा और मन करता है और मोटिवेशन मिलता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो कि आपके लिए अच्छे अच्छे अपडेट मैं लेकर आऊँ। अभी हम बात कर रहे हैं टीचिंग डिपार्टमेंट की तरफ से आई हुई वैकेंसीज के बारे में। बाकी इस रिक्रूटमेंट के अलावा अलग अलग क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली बहुत सारी वैकेंसीज हैं जो लास्ट डेज में आउट की जा चुकी है। अगर आपने उन वैकेंसीज को नहीं चेक किया है, हर एक क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली वैकेंसीज आई हुई है। W W W dot Clory dot com हमारी ऑफिशियल साइट है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर जाकर आप डायरेक्टली अप्लाई भी कर सकते हैं और डायरेक्ट आपको नोटिफिकेशन पीडीएफ मिल जाएगा हर एक डिपार्टमेंट का, जिसके लिए आप एलिजिबल है। अप्लाई भी आपने ज़रूर से करना है और वेबसाइट पे भी आपको ऑप्शन मिल जाती है सब्सक्राइब करने के लिए। आप वेबसाइट को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपके पास हर एक अपडेट टाइमली पहुंच जाए। अभी हम बात कर रहे हैं रिक्रूटमेंट की। सबसे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट नोटिफिकेशन की जो टीचिंग डिपार्टमेंट का आया है। इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। मेल एंड फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, दोनों ही कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल होने वाले हैं। बात करते हैं हम सैलरी की, तो इसमें आपकी सैलरी फर्स्ट नोटिफिकेशन के लिए रहने वाली है 28,900 plus H R A D A. H R A आपको 12% पे किया जाएगा, प्लस अदर अलाउंस पे आपको किया जाएगा, जो आपकी सैलरी इसमें जाएगी 31,000 के अराउंड जाएगी फर्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। तो सारे कैंडिडेट यहाँ अप्लाई कर सकते हैं जो भी एलिजिबल है। एज क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूँ, आपकी एज मिनिमम 18 है, आप अप्लाई कर सकते हो, मैक्सिमम 40। और जो रिजर्व कैंडिडेट है उनको रिलैक्सेशन दिया जाएगा, जैसे ओबीसी को 3 साल का, एससी एसटी को 5 साल का, फिजिकली हैंडीकैप्ड को अलग रिलैक्सेशन है, इसके अलावा एक्स सर्विसमैन के लिए भी रिलैक्सेशन है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की। जनरल एंड ओबीसी के कैंडिडेट के लिए 200 एप्लीकेशन की फ़ी रहेगी, चाहे वो मेल कैंडिडेट हो चाहे फीमेल कैंडिडेट हो, दोनों के लिए 200 एप्लीकेशन की फ़ी रहने वाली है। एससी एसटी कैंडिडेट की बात करें तो फिफ्टी रुपीज़ एप्लीकेशन की फ़ी रहेगी। सिलेक्शन इसमें आपकी होने वाली है रिटन एग्जाम बेसिस पे, जिसमें आपका प्री होगा और मेंस एग्जाम भी हो सकता है।
और ये जो रिक्रूटमेंट है जिसकी हम फर्स्ट नोटिफिकेशन की बात करें, इसमें जो टोटल वैकेंसीज है 16,500 पोस्ट है। फर्स्ट नोटिफिकेशन के लिए सिर्फ वेस्ट बंगाल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। वेस्ट बंगाल की तरफ से प्राइमरी टीचर की ये वैकेंसीज है। जो सेकंड नोटिफिकेशन है उसके लिए ऑल इंडिया के मेल फीमेल अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी हम आगे बात करने वाले हैं। और ये जो वेस्ट बंगाल प्राइमरी टीचर की वैकेंसीज है, इसके लिए जिन्होंने टेट पास किया हुआ 2014 में, वो कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल होने वाले हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप वेस्ट बंगाल स्टेट से हैं, आप फर्स्ट नोटिफिकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं सेकेंड नोटिफिकेशन की, जो कि ऑल इंडिया के लिए आया हुआ है। इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल परमानेंट आपकी गवर्नमेंट जॉब होने वाली है, ये परमानेंट जॉब है। और यहाँ पे आपकी सैलरी जो रहने वाली है 34,800 प्लस आपका 4,800 ग्रेड पे रहने वाला है। तो 40 प्लस आपकी इसमें सैलरी जाने वाली है। और यहाँ पर जो वैकेंसीज है इन्होंने डिवाइड कर रखा है मेल सब्जेक्ट के लिए एंड फीमेल सब्जेक्ट के लिए। अगर मैं बात करूँ मेल सब्जेक्ट के लिए कितनी वैकेंसीज है तो 991 है एंड फीमेल सब्जेक्ट के लिए 482 वैकेंसीज है। जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन फ़ी जो रहने वाली है वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है। इसके बाद ओबीसी, एससी, एसटी कैंडिडेट के लिए सिक्सटी फाइव रुपीज़ है। Then physically handicapped candidate के लिए ट्वेंटी फाइव है। इसी के साथ जो एक्स सर्विसमैन अगर कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, उनके लिए एप्लीकेशन की फ़ीस सिक्सटी फाइव रुपीज़ रहने वाली है। पेमेंट आपको करनी है online, debit card, credit card, net banking से आप कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर जो टोटल वैकेंसीज है 1473 पोस्ट है और विदाउट बीएड आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बीएड कंपलसरी नहीं है। तो एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है, आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की हुई है रेलेवेंट सब्जेक्ट में आप अप्लाई कर सकते हैं। मास्टर डिग्री आपने किया आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो मेल कैंडिडेट हो चाहे फीमेल कैंडिडेट हो। लास्ट डेट जो अप्लाई करने की है twenty second Jan two thousand twenty one है। सिलेक्शन प्रोसीजर की अगर मैं बात करूँ, आपका इसमें रिटन एग्जाम होगा, रिटन एग्जाम बेसिस पे ही इसमें आपकी सिलेक्शन होने वाली है। और जो एजुकेशन सब्जेक्ट में अप्लाई कर रहे हैं उन्हीं के लिए सिर्फ बीएड कंपलसरी है, बाकी वैसे मैंडेटरी नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हैं ईजिली। इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे एज क्राइटेरिया की। तो जो जिस नोटिफिकेशन की हम बात कर रहे हैं इसमें आपकी मैक्सिमम एज फोर्टी है, आप अप्लाई कर सकते हैं। Plus relaxation as per government norms आपको दिया जाएगा, जो ओबीसी के लिए अलग रहेगा, SC, ST, physically handicapped and other candidate के लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए अलग से रिलैक्सेशन आपको दिया जाएगा। और मिनिमम आपकी एज 21 है, आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे मेल कैंडिडेट हो चाहे फीमेल कैंडिडेट हो। और जब आप इनकी वेबसाइट पे जाके अप्लाई करेंगे, आपको वहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा कि आप किस किसी अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं। मतलब ये जो वैकेंसीज है यूपी पीएससी ने आउट किया है, उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन ने ये आउट किया है वैकेंसीज। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगी कि आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपने उसी ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अगर आप यूपी से बिलोंग करते हैं तो आपने फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको एक रेड कलर में आपको एक नोट दिखेगा, उसमें ये लिखा होगा कि आप अगर रिजर्व कैंडिडेट हैं आपको जर्नल में इंक्लूड किया जाएगा अगर आप अदर स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं। अप्लाई आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज इन्होंने ऑल इंडिया के कैंडिडेट को इनवाइट किया है। लेकिन ये है कि अगर आप एस सी, एस टी या किसी अदर कैटेगरी से हो और यूपी के अलावा किसी अदर स्टेट से हो तो आप वहाँ पे जर्नल में इंक्लूड किए जाएंगे। तो अगर आप एलिजिबल है, अप्लाई आपने ज़रूर से करना है। बाकी आपका कोई क्वेश्चन है कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोनों के दोनों नोटिफिकेशन के लिंक आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए हैं। तो आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.